कि जब कांग्रेस और समाजवादी पार्टी प्रचार करने निकले, क्योंकि हमने उत्तर प्रदेश की सियासत में देखा कि प्रचार तो पहले भी हुआ, बाद में नेता कहते नजर आए कि जमीन पर एक नहीं हो पाए थे। इस बार जमीन पर क्या हाल है?
जमीन पर हम लोग एक हैं और सब लोग मिलकर हम लोग मेहनत कर रहे हैं जमीनी स्तर पर और इस बार अच्छे दिन आने वाले हैं और मोदी जी जाने वाले हैं।
तो नारा उनका और सरकार हमारी।
सरकार हमारी।
अच्छा साहब, चलिए एक बात बताइए, किन मुद्दों के साथ ये गठबंधन, और चलिए आपसे अनुभव के नाते पूछता हूं, जब जनता के बीच में जा रहे हैं क्या दावे कर रहे हैं, किन मुद्दों के साथ आपको लगता है कि गठबंधन आपका मजबूत है और क्यों आपके प्रत्याशी को जनता चुने?
ऐसा है कि लोकतंत्र उस देश की आत्मा होता है। अब इस समय इस सरकार ने लोकतंत्र की हत्या कर दी। ऐसा ही घमंड हमारी स्वर्गीय प्रधानमंत्री श्रीमती इंदिरा जी को हुआ था। तीसरी बार प्रधानमंत्री बनने की सोची थी कि मेरे पिता नेहरू जी तीन बार प्रधानमंत्री रहे तो मैं भी बनूं, तो उन्होंने डीआईआर मीसा लगा करके नेताओं को जेल में डाल दिया था। आज वही गलती हमारे देश के आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने की है, उसका खामियाजा 2024 में भुगतना पड़ रहा है। ऐसा मेरा मानना है। जनता की आवाज है।
जनता
जनता कभी नहीं चाहती कि कहीं विपक्ष की हत्या हो या लोकतंत्र की हत्या हो। जनता चाहती है कि हमारी समस्याएं सरल हो और हमारे बात सुनी जाए। आज इस सरकार में ये समझ लीजिए कि आप लठ से सरकार चल रही है, लोकतंत्र से नहीं चल रही है। उसका ही खामियाजा इनको भुगतना पड़ेगा। हम भुगत चुके हैं। चौधरी चरण सिंह जी प्रधानमंत्री बने थे, इंदिरा जी को चारों खाने चित्त गिर दिया था जनता ने। आज वही हालत इस देश की सरकार की होने जा रही है।
कौन आ रहा है फिर अगर ये जा रहे हैं तो?
हम ही आ रहे हैं साहब, गठबंधन आ रहा है, इंडिया गठबंधन।
इंडिया गठबंधन आ रहा है। जमीन पर गठबंधन साहब थोड़ा सा देर हुई, लेकिन ठीक है, आज अलीगढ़ के माहौल में इस बात को समझा जा सकता है कि एक पर्व का दिन है और इस तरीके का ट्रैफिक है। लेकिन जो मैं सवाल पूछ रहा था और उसके बाद मैं भारतीय जनता पार्टी पे आऊंगा, और वो जो धीरे से बातचीत चलती है वो भी कई बार देखी जाती है कि क्या वो किसी दोस्ती की प्रक्रिया तो नहीं है। कई सारे दोस्त आजकल उधर बैठे हैं, कई जो दोस्त छूट गए थे वो बगल में हैं। जमीन पर सारी दोस्ती सलामत है।
देखिए, बहुत छोटा सा शहर है, एक दूसरे को सब जानते हैं और सभ्यता ये कहलाती है कि एक दूसरे को प्रणाम तो जरूरी है। आज बाबा साहब अंबेडकर की जयंती है, आपके माध्यम से पहले उनको श्रद्धांजलि अर्पित करता हूं। और आपको मालूम है कि दस साल, दस साल बुरा हाल, आम जनता बहुत बुरी स्थिति में है, आम व्यापारी, छोटा व्यापारी है वो पीड़ित है, तरह तरह की दलालियां चल रही हैं। स्मार्ट सिटी के नाम पे केवल ये दो सड़कें लगाने के बाद बाकी पूरा पैसा जेबों के हवाले कर दिया गया। मैं पूछना चाहता हूं, क्या इन दो सड़कों के नाम पे ही स्मार्ट सिटी कहलाई जाएगी?
मैं जवाब भी ले लेता हूं। और ये बड़ा अच्छा किया कि थोड़ी थोड़ी जगह सहयोगियों के लिए बना दी। अब वहां से एक सवाल आया जिसका जवाब चाहिए। सवाल यह आया कि दो सड़कें एक एरिया, उसको स्मार्ट सिटी कह देना कि क्या ये पूरे अलीगढ़ का विकास है?
देखिए, अलीगढ़ की जो भौगोलिक रचना है वो एक कटोरा नुमा रचना है। उसको हमारे पूर्वजों के, हमें तो अभी पिछले काफ़ी लंबे समय से आ, हम सब लोग इस पे कार्य कर रहे हैं। सीवर लाइन यहाँ अलीगढ़ की बहुत पुरानी लाइनें थी, उसको पुराना, उसको पुनः दुरुस्तीकरण किया जा रहा है। लेकिन इसके साथ साथ जो हमारे रिंग रोड्स हैं उनको भी अच्छा बेहतर बनाया जा रहा है। ऐसा नहीं है कि केवल हम कुछ ही सड़कों का हम जो है उनको ही बार बार बना रहे हैं, ऐसा नहीं है। तमाम और सड़कें भी हैं जिनको कि बेहतर बनाया जा रहा है। जो अभी आप आए होंगे अमृतसर रोड है, उससे निकलना पहले बड़ा मुश्किल होता था, लेकिन अब उस रोड को भी चौड़ा करके बनाया जा रहा है। उसकी, उसके उसके जो बिजली के खंभे उनको भी साइड से हटाया जा रहा है। तो लगातार चूंकि अलीगढ़ पुराना शहर है, पुराना और नए शहर का मिश्रण है, तो जो पुराना शहर है उसमें काम करना भी थोड़ा कठिन होता है, लेकिन काम लगातार चल रहा है। आप रोडों को देखेंगे, लाइट्स को देखेंगे, रात में निकलिए कितने सुंदर रोड हो गए। अभी सैन फजल इस तरफ चले जाइए तो पूरा एक हमने लाइन बना दिया जहां लोगों को जो है चाट पकौड़ी खाने के लिए एक अच्छा स्थान मिल रहा है। स्मार्ट शहर में जहां पार, जहां हम लोग दुकान बना सकते हैं, वो हमने स्ट्रीट वेंडरों के लिए दुकानें बनाई हैं। तो ये प्रक्रिया चल रही है, ऐसा नहीं।
प्रक्रिया चल रही है, विकास खूब हो रहा है, ये दावा है। जैसा मैंने कहा, ये इशारा कर दीजिए तो उन तर्कों को और उस बहस को मैं थोड़ा खोल पाऊं। जी साहब,
ये पकौड़े तलने वाला सिस्टम अब खत्म कर दिया जाए। हमको शिक्षा की तरफ ध्यान देना चाहिए कि पकौड़ों की ढकेले लगवा दिए, सिर्फ पकौड़ों की ढकेलों पे ही सीमित रह जाएगी बीजेपी सरकार। हम लोगों को शिक्षा की तरफ ध्यान देना चाहिए, हमको स्कूलों पे ध्यान देना चाहिए, बेरोजगारी पे ध्यान देना चाहिए। स्कूलों में फीस बढ़ती चली जा रही है, प्राइवेट स्कूलों की फीस चार गुना बढ़ गई है। गरीब आदमी अपने बच्चों को पढ़ा नहीं पा रहा है। पकौड़े ढकेल इससे हटके हमको ऊंची बात करनी चाहिए।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।